नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है RITESH और मेरे चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करेंगे फिल्म Pippa के बारे में जो आई है Amazon Prime Video पे। तो दोस्तों, रिव्यू की शुरुआत करने से पहले एक रिक्वेस्ट आपसे कि यदि आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर ही कर लीजिएगा, क्योंकि वेब सीरीज और मूवीज के रिव्यू के साथ साथ आपको यहाँ मिलती है OTT की दुनिया की हर जानकारी। शुरुआत स्टोरी लाइन से, और इस फिल्म की कहानी 1971 में भारत पाकिस्तान के बीच हुए युद्ध की पृष्ठभूमि पर है। और हम कहानी देखते हैं तीन भाई बहनों की। मेजर राम मेहता एक बहुत ही अनुशासित और सम्मानित अधिकारी हैं सेना के। उनकी बहन है राधा जो कि मेडिकल की पढ़ाई कर रही है, और छोटा भाई है कैप्टन बलराम मेहता यानी कि बल्ली। और ये तीनों ही भाई बहन किसी न किसी तरह से इस युद्ध में हिस्सा लेते हैं। और बल्ली का जो पहला प्यार है वो एक टैंक है, एक एम्फीबियस टैंक है पीटी सेवेंटी सिक्स, जिसको कि Pippa नाम दिया जाता है, और बल्ली उसे अपना पहला प्यार मानता है। हालांकि इस टैंक के ट्रायल के दौरान ही वो कुछ आदेशों का पालन नहीं करता और फिर उसके खिलाफ जांच भी बैठ जाती है, लेकिन बाद में चीज़ें कुछ ऐसी होती हैं कि उसे युद्ध में जाने का मौका मिलता है। और फिर किस तरह से टैंक को लेकर के वो युद्ध में जाता है और क्या कारनामे वगैरह करता है, यही आप इस कहानी में देखते हैं। दोस्तों, इस फिल्म की जो कहानी है वो अच्छी है और जो डायरेक्शन है वो भी अच्छा है। और हम देखते हैं कि ईस्ट और वेस्ट पाकिस्तान के बीच में क्या कॉन्फ्लिक्ट था, मानवीय हितों को देखते हुए भारत ने किस तरह से दखल दी और पाकिस्तान जो कि पूर्वी हिस्से पर बहुत अत्याचार कर रहा था उसको रोकने के लिए भारत ने कोशिशें की। और फिर हम ये भी देखते हैं कि किस तरह से अपनी आज़ादी के लिए संघर्ष कर रहे मुक्ति वाहिनी के लोगों को एक नया देश मिला, बांग्लादेश। और दोस्तों, इस फिल्म में आप पूर्व प्रधानमंत्री स्वर्गीय इंदिरा गांधी और सैम मानेकशॉ की कूटनीति को भी देखते हैं। लेकिन यहाँ अच्छी बात यह है कि ये फिल्म बेवजह आपको पैट्रियटिज्म का पाठ नहीं पढ़ाती है, कोई ऐसा दृश्य नहीं क्रिएट किया गया है तिरंगा वगैरह को लेकर के। तो ये फिल्म जो है वो अपनी स्टोरी से चल करके, टिक करके चलती है, विषय वस्तु पर ही टिकी रहती है। फिल्म शुरू से ही इंगेजिंग है, आप देखते हैं तो मज़ा आता है। और फिर जब वॉर के दृश्य आते हैं वो देखना भी आपको अच्छा लगता है, खास करके जो टैंक से युद्ध हो रहे हैं वो सब देखना ठीक है। लेकिन कुछ जगहों पर लगता है कि इन दृश्यों में थोड़ा दोहराव भी है। हालांकि फिल्म बीच में थोड़ी सी स्लो भी आपको लग सकती है और यहाँ क्रिस्प की कमी महसूस की गई है। और कुछ बातें ऐसी हैं जो केवल बता दी गई हैं कि जैसे एक बार एक टैंक से युद्ध होता है और एक बड़े अफसर शहीद हो जाते हैं, उसके बाद फिर गन बैटल होती है, लेकिन उसको बहुत ही जल्दी से निपटा दिया गया। या फिर यहाँ हम देखते हैं कि Pippa जो टैंक है उसमें तीन लोगों की क्षमता है और उसमें चार लोग कैसे आएंगे इस बात का इंतज़ाम बल्ली को करना है। लेकिन फिर हम देखते हैं कि वो कुछ उधेड़-बुन में लगे हैं, कुछ डिज़ाइन वगैरह बनाते हैं और ये काम वो कर देते हैं। तो इसकी डिटेलिंग में अगर जाते और एज ए व्यूअर हमको भी बताते कि क्या तकनीकी दिक्कतें थी और किस तरह से उन्होंने उसको दूर किया, तो हमको भी ज़्यादा मज़ा आता। और दोस्तों यहाँ आपको दिखते हैं सेंट्रल कैरेक्टर में बल्ली, जो कि बने हैं Ishaan Khattar, लेकिन फौजी के रूप में ज़्यादा ही जमे हैं Priyanshu Painyuli. और यहाँ मुझे लगता है कि Ishaan Khattar को अपने लुक पे ध्यान देना चाहिए, अगर उन्होंने हेयर कट नहीं करवाया है तो उनको करवाना चाहिए था। और इस फिल्म का प्रोडक्शन डिज़ाइन भी दोस्तों अच्छा है और एक अच्छा एटमॉस्फेयर यहाँ क्रिएट किया गया है। Ishaan Khattar है यहाँ, बहुत अच्छी उन्होंने अदाकारी की है। कुछ जगहों पर जहाँ कॉम्प्लेक्स इमोशन उनके चेहरे पे दिखता है वो अच्छा लगता है। Priyanshu Painyuli भी कमाल है, Mrunal Thakur भी अच्छी लगी है, Soni Rajdan है, चंद्रचूड़ राय, अर्जुन सिंह दुहन, इनामुल हक, तो जो कलाकार लोग हैं इन्होंने अपना काम बढ़िया ढंग से किया ही है। सिनेमेटोग्राफी ठीक है, एडिटिंग ठीक है, लेकिन म्यूज़िक इस फिल्म का एक बहुत बड़ा प्लस पॉइंट है। ए आर रहमान का संगीत है इसमें, और ए आर रहमान का जब नाम आ ही जाए तो फिर कहना ही क्या। शुरुआत में ही एक यहाँ गाना आता है मैं परवाना करके। अब ये गाना इतना कमाल का है, इसका म्यूजिक कमाल का है, कोरियोग्राफी कमाल की है, जो यहाँ कलाकार डांस कर रहे हैं वो सब देख करके अच्छा लगता है। अरिजीत सिंह की जो आवाज़ है वो भी कमाल की है। तो एक बहुत ही बढ़िया ये गाना है। हालांकि जो दूसरे गाने हैं वो भी आकर्षक हैं। तो फिल्म है सवा दो घंटे की, एक साफ सुथरी फिल्म है। आप त्योहार के इस वीकेंड में अपनी फैमिली के साथ इसको देख सकते हैं, एंजॉय कर सकते हैं। फिल्म देख करके मुझे भी काफ़ी मज़ा आया और मेरी रेटिंग है पाँच में से थ्री पॉइंट फाइव की। तो दोस्तों आज इतनी ही बात। आपको ये रिव्यू कैसा लगा मुझे कमेंट करके बताइएगा, और आपने अगर ये फिल्म देखी है तो भी मुझे बताइएगा आपको कैसी लगी। धन्यवाद।